आज हम Rose Syrup बना के तैयार करेंगे। ऐसे तो Rose Syrup में बहुत सारे चीज़ हो जाता है, शरबत से लेकर और डेकोरेशन के लिए फालूदा हो या फालूदा आइसक्रीम हो या कुल्फ़ी हो, बहुत कुछ बन जाता है। ये जो Rose Syrup है बिना रोज़ के हम बना के तैयार करेंगे और फ्लेवर इसके लिए हम यूज करेंगे। आप देख सकते हो कोई भी रॉयल फालूदा अगर आप घर में बनाते हो तो उसके लिए आपको Rose Syrup का ज़रूरत होता है और ये जो Rose Syrup है बस 10 मिनट के अंदर आप बना के तैयार कर सकते हो। एक महीने तक हम इसको बिना फ्रिज के यूज़ कर सकते हैं। आप इसकी कंसिस्टेंसी को देख सकते हो कितने अच्छे से बनी हुई है, बिल्कुल रेडीमेड Rose Syrup जैसा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। एक कप शक्कर ले लेंगे। एक कप शक्कर की मेजरमेंट में ये वाला Rose Syrup हम बना के तैयार करेंगे। तो एक कप शक्कर के लिए हम ले लेंगे थ्री फोर्थ कप पानी, यानी कि एक कप से थोड़ा कम। फ्लेम को अभी ऑन करेंगे और चाशनी बनने देंगे इसका। बीच बीच में इसको मिलाते हुए चाशनी बना के तैयार करना है और एक तार वाला कंसिस्टेंसी में इसको तैयार करना है। बनाना बहुत इजी है इसको। अगर हम डायरेक्ट गुलाब की जो पंखुड़ी है उसको यूज़ करते हैं थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन इस तरीके से आप कोई भी फ्लेवर का सिरप बस 10 मिनट में बना के तैयार कर सकते हो। आज जो प्रोसेस मैं आपको बताने वाले हूँ, सिर्फ हमको कलर और एसेंस का यूज़ करना है। तो पहले इसको हम उबलने देंगे। शक्कर पानी में घुल चुका है, अभी ये उबलना शुरू हो गया है। तीन से चार मिनट तक इसको उबालेंगे स्लो फ्लेम में और बीच बीच में थोड़ा सा चेक करेंगे। चार मिनट तक हो चुका है इसको उबलते हुए। अभी हम चाशनी को चेक करेंगे। हाथ में लेके थोड़ा सा चेक करना है इस तरीके से। आप देख सकते हो कड़क वाला स्ट्रिंग नहीं बना है, लेकिन हल्का सा तार इसमें बन रहा है और इसको उबालने की ज़रूरत नहीं है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस आधा टीस्पून। नींबू का रस डालने से ये जो शुगर सिरप है इसमें क्रिस्टल नहीं जमेगा शक्कर का, इसलिए नींबू का रस डालना ज़रूरी है। फिर से एक बार इसको मिला देंगे, फ्लेम को बंद कर देंगे। इसमें रोज़ का फ्लेवर लाने के लिए हम इमल्सन का यूज़ करेंगे। इमल्सन में कलर और फ्लेवर दोनों रहता है और कलर भी परफेक्टली आ जाता है जो भी चीज़ में हम यूज़ करें। ये रोज़ इमल्सन है, मैंने दो बूंद इसमें से डाल दिया है। अभी हम इसको मिला देंगे। अगर आपके पास इमल्सन अवेलेबल ना हो तो फिर आप रोज़ का फ्लेवर और उसके साथ रेड फूड कलर भी इसमें डाल सकते हो। लेकिन जो लिक्विड रेड फूड कलर रहता है उसमें वाटर वाला नहीं, जेल रेड फूड कलर अगर डालते हो तो आपका सिरप अच्छे से बन के तैयार होगा। अभी इसको हम ठंडा करेंगे।
ये जो Rose Syrup है अभी रूम टेम्परेचर में आ चुका है, मैं आपको चेक करके बताती हूँ। ये और भी गाढ़ा हो चुका है, आप देख सकते हो। रेडीमेड Rose Syrup जैसा टेक्सचर इसका आ चुका है। अगर हम हाथों में लेके चेक करते हैं, आपको पता कैसे चलेगा कंसिस्टेंसी। ये जो आ, इसमें से एक अगर आप लाइन डालते हो, आप देख सकते हो ना, एक कोटिंग अच्छे से हो रहा है। या स्पून में भी आप लेके इसको चेक कर सकते हो और हल्का सा चिपचिपा लग रहा है। और रेडीमेड का जो Rose Syrup मिलता है उसका आधे से भी कम रेट में आप घर में इसको बना सकते हो। अगर आप घर में बहुत सारे खाना बनाने की शौकीन हो तो ये तो आपके लिए बेस्ट एक सिरप है, क्योंकि घर में एक बार बनाओ और इसको आप रख लेते हो तो तरह तरह की चीज़ पे आप इसको यूज़ कर सकते हो, स्पेशली सब स्वीट डिश पे। और सेम प्रोसेस में आप बहुत सारे फ्लेवर में भी सिरप बना सकते हो। ये सिरप को एक एयरटाइट कंटेनर में हम भर के एक महीने तक रख सकते हैं। और ये जो प्रोसेस में मैंने बनाया है, आप ये मत सोचना कि हम शक्कर का सिरप है फिर इसको क्यों यूज़ करेंगे। दुकान में जो Rose Syrup मिलता है वो भी सेम प्रोसेस में बन के तैयार होता है। हाँ, कुछ रोज़ पेटल वो लोग डालते होंगे फ्लेवर के लिए, क्योंकि खाली गुलाब की पंखड़ी में तो ये सिरप नहीं बनेगा, क्योंकि गुलाब में ना शक्कर है ना इतना सारा कलर है। इस प्रोसेस में आप भी एक बार घर में Rose Syrup बनाए, देखना बहुत अच्छे से बन के तैयार होगा। और इसमें आप शरबत बना सकते हो, फालूदा की डेकोरेशन कर सकते हो, बहुत सारे चीज़ इसमें बन जाता है। रेसिपी के बारे में जो भी आपके मन में क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारे नई नई रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी वो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुँच जाएगा।